पर एग्जैक्टली क्या हो गया इक्विटी मार्केट में एंड कमोडिटी मार्केट?
बिल्कुल थोड़ी कल कमजोरी देखने को मिली, बिकवाली वाला दिन था क्योंकि फेड के minutes आते हुए दिखे, जो मीटिंग हुई थी उसके बाद कुछ चिंताजनक यहाँ से कमेंट्स आते हुए नजर आए। हॉकिश काइंड ऑफ जो कमेंट्री है वो यहाँ पे हमने देखी। तो कल रिकॉर्ड लेवल पे नैस्डैक ने छुआ, लेकिन उसके बाद थोड़ी मुनाफा वसूली वहाँ पे देखने को मिली। डाउ में भी करीबन 200 अंक की कमजोरी कल आती हुई नजर आई। नैस्डैक भी कमजोरी के साथ बंद होते हुए दिखा। एस एन पी 500 की भी बात करें तो यहाँ पर भी आपको हल्के लाल निशान में ही कल कम, जो है क्लोजिंग आती हुई नजर आई। कल फेड के minutes के जो मीटिंग के जो minutes थे वो जारी हुए। वहाँ पे कुछ सदस्यों ने क्लियरली इंडिकेशन दिए कि जो ब्याज दर है उसमें कटौती की उन्हें कोई भी जल्दी नहीं है। उनका फोकस इन्फ्लेशन को 2% के टारगेट पर लाने का है। इनफैक्ट कुछ मेंबर्स ने तो ये भी इंडिकेट किया कि अगर ब्याज जो इन्फ्लेशन है वो 2% के टारगेट पे नहीं आता है जल्द तो ब्याज दरें बढ़ाई भी जा सकती है। तो ये कमेंट्री कल निकल कर आई, जिसकी वजह से थोड़ा दबाव कल हमने अमेरिकी बाजार में देखा। नतीजों का रिएक्शन इंटरेस्टिंग था, इंटरेस्टिंग है आज सुबह भी, क्योंकि आफ्टर आवर्स में NVIDIA, NVIDIA के जो स्टॉक है वो करीबन 6% ऊपर आपको दिखेगा। इसलिए नैस्डैक फ्यूचर्स में आज आपको 100 पॉइंट्स की बढ़त फिलहाल आपको नजर आ रही है। नतीजे काफ़ी स्ट्रॉन्ग आते हुए दिखे, अनुमान से बेटर आपको नतीजे यहाँ पे नजर आएंगे। या Target का शेयर कल देखें तो 8% की कमजोरी वहाँ पर भी आती हुई नजर आई, आ, नजर आई, क्योंकि जो अनुमा-, जो रिजल्ट्स आए थे वो काफ़ी कमज़ोर यहाँ पे आते हुए दिखे थे। तो मैक्रो के लिहाज से डेटा आते हुए दिखा, नतीजों का रिएक्शन देखने को मिल रहा है। और NVIDIA के सेमीकंडक्टर जायंट स्टॉक है, जायंट कंपनी है, उसके नतीजे काफ़ी स्ट्रॉन्ग आए, तो आफ्टर आवर्स में 6% की बढ़त वहाँ पे देखने को मिल रहा है, जिसका इम्पैक्ट नैस्डैक फ्यूचर्स में आप अभी फिलहाल देख रहे हैं, सौ अंक ऊपर आपको दिखेगा। यूरोप में कमजोरी है, यहाँ पे कमजोरी बनी हुई है, तो आज परसों भी कमजोरी थी, कल भी कमजोरी देखने को मिली है, तो यहाँ पर फोकस बना हुआ है। कमोडिटीज़ की बात करें तो कच्चे तेल में लगातार तीसरे दिन हमने देखा कि जो कमजोरी आती हुई नजर आई, $82 के नीचे आपको ट्रेड करता हुआ दिखेगा, एक हफ्ते के निचले स्तर पर आ, आ चुका है ब्रेंट क्रूड। सोना चांदी में भी मुनाफा वसूली देखने को मिली, यहाँ पर भी कमजोरी के साथ ही ट्रेडिंग हो रही थी। और कॉपर में भी बात करें तो यहाँ पर भी भारी करेक्शन देखने को मिला, क्योंकि डॉलर इंडेक्स में थोड़ा रिबाउंड आते हुए नजर आया, 105 के पास फिलहाल आपको ट्रेड करता हुआ दिखेगा। तो इक्विटी में भी हल्की बिकवाली का दिन था कल, कमोडिटीज में भी हमने देखा कि कमजोरी ही रही। नतीजों का रिएक्शन है आज इंटरेस्टिंग होगा, क्योंकि NVIDIA के नतीजे आफ्टर मार्केट आए वो काफ़ी स्ट्रांग है। minutes में क्लियरली फोकस फेड मेंबर्स का इन्फ्लेशन को 2% के टारगेट पर लाने का है, तो उन्हें कोई भी जल्दी नहीं है कि ब्याज दरों में कटौती हो। उसी का रिएक्शन कल बाजार में देखने को मिला।